कि ए जेड़ा साड़ा मन है ए पवित्र कि में होवे मन पवित्र होवे ए तां संभव है जे इस गाल्दी समझ आ जाए भी मन मैला क्यों है क्योंकि जिन्नी देर तक मैल नजर विच नहीं आई जिन्नी देर तक इस गल्दी परतीत नी होई भी मन मेला है उन्नी देर तक मन नू पवित्र करन दी विचार पैदा हो ही नहीं सकती इन्वेंज समझ लो साथ संगत कि जिमें असी किसे कपड़े नू अपने नेत्रा नल वेख देया खानाल वेख देया कपड़े दे अंदर मेल है थेसी यतन करने आ होन इस कपड़े नू तो ता जाये जे कपड़े दे अंदर हूं मेल नजर ना आवे त्यसी केनिया य techniques गड़ा ठीक है इस कपड़े नू एक दोबरी होर हंडालो एक दोबरी होर पालो ये शेतना सद्गुर पात्षा जीने बाणी विच माननू पवित्तर करण दी गाला किये पर साच ये है असी सब इस गालते बड़ा जोर देने है मान पवित्तर होवे मान पवित्तर होना चाहिद है पर ए मान ओदों पवित्तर होंद है जिन्हों इन्हों इस गाल्दी पर तीता जाए भी इन्हों मैल लगी होई है जिमें सद्धकुर की पामन बानी दाउ पदेश आप पड़ देओ सभ केंदेने मान मैले सब किछ मैला जी मान दें अंदर मलीनता है ते पादशाजी केंदेने फिर सब कुझी मैला नजर आएगा पाम जी बंदे दी सुर्थ दे अंदर मलीनता है फिर मनुखे ना नेतना नालवी मैला विखेगा जी बंदे दी सुर्थ दे अंदर मलीनता है फिर बंदा इस जीबा नालवी मैला ही बोलेगा भाव किसे दिनिंदा करेगा फिर बंदा इना करना दी सरोत राही चंगानी सुनेगा इन्वे ना करना दी सरोत राही वी बुरा सुनना ही चंगा लगेगा शाद इसे करके गुरु अर्दन सहीब जी ने बानी विच बचन किया है नैनो नींद परद्रिष्ट विकार श्रवन सोय सुननिंद विचार रशना सोय लोब मिठै साथ मान सोया माया विशमाद इस ग्रह में कोई जागत रहे पादशा के इन इस कार विच कोई जाग जाए उ अवेर होन दा मतलब है चेतानो ना पाव जिदे नू समझा जाए कि मेरे अंदर मैल है विखो एक हादता कि इनसान साथ संगत उन्नू संसार दे इना करमा दे विचो बड़ा रासां दे किसे नू निंदा करन दा रासो वे वो जिनी देर तक किसे दी निंदा करन ने लेंद बनेया होया है एसे तरह ही साथ संगत जिननू परमात्मा दे नाम दी लगन लग जाए जिन दे अंदर राब दी मुहबत परमात्मा दा इश्क पैदा हो जाए ओ फिर परमात्मा दे नाम नू जापदा है ओन जिनी देर तक आपनी रशना तो नाम नहीं जाप लेंदा जिन अपनी देर तक उनु कुछ पीना मी चंगानी लगदा बस शद्गुर जी केंदे ने तेनु आपने अंदर दी मैल नजर आ जाए और बानी विच दर्शन करिये भी ए मान किना कू मैला है गुरु अमरदास पाथशा जी दा बचना पड़ दियो सहिव केंदे ने जनम की इस मा माननों एक जनम दी नहीं अनेका जनमा दी मैल इस माननों लगई हुई है उन ते आन देना मन अनेका जनमा दी मैल लेके तुर्या फिर दै ते सद्गुरु गरंच से पाथशा जी दी पावन बानी दा बचन विये सहिव केंदे ने बंदे आग ए शरीर जड़ा है ए एक तर आती है इन दे अंदर तु जे हो जे करम बीजने ओहो जे तेनू मलदै ख्याल करना हुण एक विशा बड़ा गंबीर है पर मैं यतन करांगा साथ संगत इनू इन्ने थोड़े समय अंदर आप जी दे चरना विच बेमती वजो मैं इस चीज नू बयान कर सकां बस असी साप स शंगत दी चाए दिये पात्शा जीने बचन के बाणी दे विच घुरु अर्जुन दे पात्शा जीने बचन के शेव केंद ने ए इस जनमा बूदै तो मेड़ा हे इनना मतलब है इन्शान फुरनियाँ दे रोप विच आपने नाल कई जंपा दे संसकार से हेडी फिर दे इस जनम देवी और अनेका जनमा देवी और ए जिड़े संसकार ने अमनुक दे अंदर वक.वक बियुक बिर्तियाँ दे रूप इच कर्म कर देने जिमें कुते दे अंदर लोब दी बिर्ती है सदबुर ने पावन बाणी वीचिक बचल के इस लोग संस्क्रित अंदर गुरु अरजुन सहब जी केंदे ने गुर्मंत्र हिनस्य जो प्रानी त्रिगांत जनम प्रिश्टन है जड़ा गुरु देव पदेश्टु हिन है तापके शरपने गर्दमे तुल खले सब केंदे ने उन पशवाँ दे तुल खड़ा होएं पाप उन्दा जीवन इन पशवाँ दी नयाई है जिन्नों गुरु अरजुन सहब केंदे ने करतूत पशु की मानसजाद करतूत पशु की है करम पशुआं वाले कर रहे हैं इस दिन इस गाल्दी समझ आ गई, मेरे बादशा के इन इन्हों आपने अंदर दी लगी हुई मैल नजर आएगी, जिमें चेरे ते दाग होए, बंदा शीशे दे सामने, मिरर दे सामने खड़ा होंदा है, ते ओ शीशा इन्हों दस दे दाग है, ते चेरे ते किते दाग है, क खड़े होंगे, शानू आपने अंदर दी मैल नजर आएगी, शाद संगत ए मैल कि तो भारो नी तोती जा सकती, इस मैल नूँ जे कोई ए आखे भी मैं तीरत ते जाके तोला मा, ए भी एक बड़ा वड़ा कंसेप्ट है, तरम दे अंदर भी लोग तीर थाते, मन दी मैल तो उन जान देने, पर ओ ओ ओथे नी तोल दी, ओ ता तोल दी जितों इंदे अंदर गूर दा जिन दिता हुया ठेक जाएगा, जिनों फजर गिंदे ने ग्यान अंजन गूर दिया, अग्यान अंदेर बिनास किसे सजन ने बड़ी प्यारी गाल कईये ओके अंदर को इन्सान तीरत चले आशी किसे स्याने सजन ने आखिया क्यों सारी जिन्दगी बढखना है ओके न लगा पढखदा नहीं शास्तरा ने अंदर गाल कईये तीर थां ते न आऊगे ते मैल दूर होएगी तो आनू स्वर्ग दी प्राप्ती होएगी केन लगा फिर एक कामकार जे साच विच ती रथां ते नातेयां मान दी महल दूर हों दिये ते आँ मेरे कुलो एक छोटी जी लकड़ दा टुकड़ा है ओ लकड़ दा टुकड़ा सी तुम मेदा सेब ने बाणी विच जिकर की ते बड़ी कौड़ी लकड़ों दियें दी दंदा दे थले रखो जीब नू शुहाओ ते जैर दी तरह कौड़ी है पर हुन जितों ओ लकड़ दिती ते नाल कैन लगा जिते तू चुब़ी मारेंगा ओ थे इस लकड़ नू वी चुब़ी मरवादी नू वी शुनान करा देई तांकि एंदे अंदर दी कुड़तन वी मौक जाए ओ गया जिते उन्हे शुनान कीता ओ थे उन्हे चुब़ी मारेंगा ओ थे ही उस लकड़ नू चुब़ी मरवाई वापस पर थे आते ले आके उन लकड़ राक देती कहने लगे वेग मैं ठाड थीर थां दै शुनान करके आया तेरी दिते लकड़ नू वी शुनान करा देता ओ ओन अपनी लकड़ तू साम ले उन्हें लकड़ हाथ विच फ़ड़के दंदा थले रखी फिर उन्दे हाथ विच राख दीती कैने लगे तू तीर था ते नाता नहीं तू चूट बोलने केंदा नहीं मैं तीर था ते शनान करके आया मैं क्यों चूट बोलनागा कैने लगा तू इस करके चूट बोलने क्योंकि इस लकड दे अंदर दी कड़तन दे अजे भी नहीं गई यह थी अजे भी अंदरों को उड़ी है सद्गुर गुर नानक पाथशाद यही गल करदे ने जनम जनम की समन को मल लागी काला हुआ श्या खनली तोती उजली ना हुवई जे सो तो बन पाथशव के अदने एताद उजली हुएगी नानक मैल नाल कुर परशादी जीवत मरे जितों गुरू दी किर्पा नाल आपने अंदर नू मार लेंगा आपने अंदर नू होड लेंगा अपने अंदर दी मैल नो तो लेंगा फिर उल्टी हो वै मात बदला फिर तेरी मात उल्टी हो जाएगी पाफ बदल जाएगी फिर तेरी मात अंदर साच जाएगा तेरी अंदरो चूट निकल जाएगा पे पांडा तां साफ होना है पांडा हच्छा सोए जोतिश पावशी पांडा आत्मलीन तोता हच्छा ना होए सी पादशा के इंदने गुरु द्वारे होए सोजी पाए सी एत द्वारे तो ए हच्छा होए सी पादशा के इंदने मान पवित्र किवें होए सहब दी बानी वी जो आपा दर्शन कर रहा है मन अम्यला है इस गाल दी समझ आ गई जिदो इस गाल दी समझ आ गई हुन बंदा कुरूत वपदेश नो दी ळे हुन माडे करमावल तरजी नी दे दा हुन निन्दा सुन के निंदा करन वाले नू केंदा पलेया निंदा ना करया कर किसे दे बाड़े बोल सुन दे उनू केंदा नाम माड़ा बोलेया कर किसे इनसान दे हथारा ही माड़े कर्म हुं दे वेख दे उनू केंदा नाम माड़े कर्म करया कर मेरे सद्गुर पादशाजी के इन्देने हुन अन्दे अंदर परवर्तन शुरू होय है ताइसाइब दी बार्णी निर्मल जिदो हिरदा निर्मल हो गया फिर पादशाजी के इन्देने बारो निर्मल फिर बारो निर्मल होएंगा बारोता निर्मल, जियो निर्मल, सद्गुर्ते करनी कमानी, कूड की सोय पहुंचे नहीं, हुन चूट दी इंदे तक सोय नहीं पहुंचेगी, हुन चूट दी लाग इंदे तक नहीं पहुंचेगी, सद्गुर्ते के इंदे ने कूड की सोय पहुंचे नहीं, मन सा सच समानी जनम रतन जिनी खटेया पढ़े सेवन जारे कहे नानक जिन मन निर्मल सदार है गुर नाले जिनना ने गुरु देवपदेश नाल मन निर्मल कर लेया उन गाल समझ भी चाई भी मन पवित्र किमे होवे पहला साथ संगत समझ भी चाजाए भी इस मन नू मैल लगी है समझ भी चागी मन नू मैल लगी वेखवा पा कारविच रेनेया साड़ा कारश यतन करनेया हर वेले बड़ा सुंदर अंदरो दिसे ते जिदो सानू कर दे किसे कोने दे विच मैल मिटी नजरां दिये असी उसे वक्त चारू फड़ देयां पोचा फड़ देयां कार दे अंदर दियो उस मिटी नू दूर करनेया सहब के देने तेरे अंदर वी मिटी है तेरे अंदर वी विकारां दी मैले तेरे अंदर वी माया दी अपनत दी मैले सहब के देने जेस दिन तेनू समझ वी चागई नजर वी चागई उस दिन तू अपने अंदरो इस मैल नू तो हेंगा ते जिदो इस मैल नू तो हेंगा सहब के दिने फिर तेरा एमान पवित्तर होएगा एही कारण है कि साड़े अंदर दी लगी होई मैल तोल दी नहीं क्योंकि साड़े सारे यतन जड़े ने साड़े जिनने वी फैक्ट जड़े ने वो शिर्फ फिजिकली तोर तेने बारो ने शेब के दिनने बारो यतन करंदे नाल नाल अंदरो भी यतन कर अपने अंदर दी सुर्थ नू बदल सोच नू बदल विचार नू बदल विचार बदल दी है ते समाज बदल दे, शरीर बदल दे, समाज बदल दे, संसार बदल दे बस जिदन विचार बदलेगी क्योंकि विचारा नालही स्वर्ग है, विचारा नालही नर्ग है जिस दिन विचार बदल गई, उस दिन सद्गुर के इंदे ने तिरा अंदर तिरा